नमस्कार दोस्तों आप सभी का टेस्ट बुक सुपर कोचिंग प्रेटफॉर्म पे स्वागत है मेरे नाम है प्रदिमंदर पाथी और इस सक्सस्टोरीज की शंखला में आज हमारे साथ एक सक्सस्टोरीज इस्टोरेंट है जो नहोंने अपनी महनत से अपनी लगन से इस एक्जामनेशन को क्रेक किया है जो जोती जी आपका स्वागत है टेस्ट बुक सुपर कोचिंग प्रेटफॉर्म पे अच्छा लगा कि आप यहां आई और आपकी जो जो प्रिपरेशन की जर्नी है जो सक्सस आपने जो अचीफ की है उसकी इंस्पारिंग जर्नी जो है आप हमारे साथ शेयर करें जिससे दूसरे ओडियन्स भी जो है जो स्ट्रेंट है वो भी आपके स्टोरी से इंस्पार होंगे पहले आपने क्या क्या चीज़े की होई है मतलब gradation masters होगा रा रभी ग्राजवेशन मैंने पीजी दीवी से किया है और मैंने master सिवाजी college से किया और यह मेरा third attempt है तो मैंने ऐसे ही दे दिया था जनरली देखने के लिए पैटन क्या है, कहां लाए करती हूँ, फिर second में मैंने अच्छे से पढ़ा था, then second June थोड़ा tough था exam, that's why उस टाइम पे नहीं हो पया, मतलब आपने March वाला attempt दिया हुगा, March वाला first attempt होगा, yes sir, yes sir, उसके बाद June में, yes sir, मतलब एक साल के अंदर जो है, yes sir, चलिए, so, सबसे बहली बात तो जो आपने आप तीन attempt दी है, so, पहले attempt, जिसे हम जब multiple attempts देते हैं, बहुत सरे students attempt देते हैं, और selection होता है नहीं होता है, तो हर attempt के बास को सीखते है हम लोग, so, आपका क्या सीख रही आपने जब दो attempt दिये, उसके थर्ड attempt में आपका finally net crack ह हुआ है, so, दो attempt में क्या सीखा जाए हमको अपने जो attempt समदेते हैं, उससे क्या learning हमको लेने चाहिए, वो आप में सबसे क्या होती है, सर, basically, जहां मैं mistake कर रही थी, वो मुझे इस attempt में समझ में आया, कि मैं paper pattern को नहीं ससबा रही थी, कि मतलब किस unit से क्या पूछा जा रहा है, basically, तो पढ़ने को हम बहुत कुछ पढ़ सकते हैं, कि मतलब एक unit है, उसमें आप पढ़ते जाओगे, अगर आप और बहुत बहुत सर, वो चीज कहीं नहीं गलत कर रही थी, मैं पढ़ती जा रही थी, balance नहीं बन पा रहा था, तो पहले attempt में तो पता ही नहीं था, second attempt में मैंने क्या किया, मैंने थोड़ा बहुत YouTube से start किया, तो यूरूप पर पढ़ने के बाद थोड़ा समझ में तो आ गया, कि कैसे क्या करन है, बट सर फिर मैं बुक्स के साथ जब जाने लगी, जैसे ये सरवसतिया, इसके नोट्स वगेरा, पॉलिटिकल के, तो सर वो पढ़ते जाओगे तो पढ़ते ही जाओगे वाला सिस्टम है, तो सर जब मैंने पीवाई क्यू उठाए, आपने मुने को सजिस किया था कि मॉ अगर किसी नदी में आप कूदने जा रहे हैं, तो पहले उसकी गहराई ना पलीजे, यूरिसने एग्जामनेशन इतना टफ एग्जामनेशन यह अगर आप इसको स्टार्ट करने से पहले अगर उसको अनलाइस कर लेंगे, कि वाट या लुकिंग फॉर, किसी टॉपिक में कितना गहराई में वो जा रहा है, तो एक अंडरस्टेंडिंग आपके बन जाएगी, और चीजे फिर आपके लिए स्मूथ जाएगी, कि हर सब्जेक्ट है, पॉलिटिकल साइंस की बात करो मैं, जोग्रफी, हिस्ट्री, जो भी सब्जेक्शन आपके बने हैं, बहुत बास करता है, जिसे बहुत इंटेलिजन बच्चे कई बार नहीं कर पाते हैं, बहुत बच्चे ऐसे हैं, लेकिन को पता है कि कैसे प्ले करना है, कौन से को ऑब्जर्व करके वाला भी सिस्टम होता है, एक कामन सेंस होता है, कि भाई आप कोई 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 बढ़ रहे हो, तो यह मै सोच के सही, मैंने कोशन ऐसी गलत किया है, और मुझे बहुत रिग्रेट हुआ उसके लिए, कि गलत कर दिया, बट पहली जो गलती में कर रही थी, उसके अकॉर्डिंग ली यह सही था, यह चीज था, बतलब सीधी बात है, जादा सोचना भी प्रॉलमेटी करता है, और बह अब अच्छा, इसमें कही नगये मुझे लगता है कि मॉक टेस्स का और टेस्स सिरीस का भी भाज़ादा होता है, यह सर, आपके इसाब से मॉक टेस्स जब लगाते हैं, उसमें क्या अप्रोच होना चीए, मॉक टेस्स को अटेम करते राइम क्या किसी भी स्टुएट का अपने देखे, ऑप्षिन में कुछ नए थे तिंकर है, जनको आप बिल्कुल नहीं जारहे हो, तुछ तुनको तुमको स्WITCH करो, इनका क्या है, कैसा है, उन्होंने क्या concept दिया है, जान पाचान बनाने, ता इससे क्या होता है, जान पाचान बनाने से कई लिए कौशियन ज एक बहुत अच्छी बात आपने जो एक्जाम हॉल के बारे में स्टार्ट किया आपने बताया एक्जाम हॉल में बैठते हैं तो कही बार ऐसा होता है कि हमने पेपर खुला और एकदम से स्टार्टिंग में चार पाच तफ कोशन दिख गए और उस situation में बहुत अच्छे से अच्छे स्ट्रट जो है अपनी होप खुल जाते हैं पेपर बहुत तफ आ गया हो सकता है कि उसके आगे की कोशन आसान है बट वो एक confidence वो out of the ball system हो गया तो sir उसमें मैंने एसास किया कि आप यह में सोचो कि अगर चार कोशन easy है तो आगे कोशन tough नहीं होगा और अगे के अगर चार tough आ रहे हैं तो पीछे easy नहीं होगा अपना patience बनाना बहुत जरूरी है कैसा भी question पहला एक question आया tough आया कोई बात नहीं कर पारो करो otherwise छोड़ो कोई बात नहीं उसको review के लिए रख दो और अराम से अगर गलत जा रहा है paper कैसा भी है लंदी है यह परिशान नहीं होना है बस question कर अपना काम शोड़ दिया आपने तो फिर बहुत sincerely उसको handle करना है अगर वो exam tough होगा तो बाद में decide होगा क्या होगा क्या होग अगर आप सुझे हैं कि मेरे लिए tough लग रहा है तो फिर वो ऐसास होता है अब तुम्हें गई क्योंकि जून में ऐसे हुआ था मैं गई तो सर वो गई वालने रोपना है वो अपनी डोर कीच के रखनी है कि नहीं दिमाग को पहला है तो अब थो हम बात करते हैं preparation strategy को लेकर कि जब आप preparation कर रहे थे तो syllabus दोनों से बिटका बहुत अच्छा है आपने पहले तो एक चीज बहुत आप आप कर लिए कि मुझे क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है ये चीज आपने with the help of PYQ decide कर ली थी तो उसके इलावा जो preparation strategy में syllabus coverage है ठीक है जो सबसे बड़ा करना है तो अगर smartly cover करना है तो कितना time लग सकता है अबरेजली सबकी condition अलग है जहां तक मैं कोई working है तो वो पने सबसे पढ़़ा है तो मेरा मानना यह है कि जैसे कि हर एक unit पर आप एक week बना लो कि मतलब इस unit पे मैं इतने topic बढ़िया अच्छे से clear करूंगी एक week का system बना जो आपको easy लगता है सबसे पहले वहां से start क्योंकि कोई भी exam प्रिपेर करते है अगर हम tough उठा लेते हैं तो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता फिर पढ़ने बैठने का मन नहीं होता है चार विंटा पांच विंटा बैठने को इच्छा ही नहीं जमेंगी और अगर easy चीन उठा ली जो आपके interesting है कि यह topic मुझे बहुत अच्छा लगता है यह thinker अच्छा लगता है थोड़ा पढ़ने की habit बन जाए तो तफ चीज भी अराम से हो जाती है वह सब सब्सका अलग है जैसे मैं जॉब करी थी उसके साथ मैंने study किया जॉब के साथ भी आपने चार गंटे बढ़ती थी बस क्या बात है बहुत सारे students के मेरे पास message आता है कि sir हम तो working में है काम करते इतना time ही नहीं मिलता है कि हम preparation करे तो like jyoti would be the better example here कि आप 4 घंटे भी अगर आ इतना निकल जाता है किसी भी job के साथ में रात में दो घंटे आप निकाल लीजे तो अगर आपके अंदर जिद होगी और आपने जुनून होगा ठान लिया है तो आप वक्त निकाल लेंगे और नहीं है तो फिर वक्त के बहाने बहुत सारे मिल दातें कि ना पढ़ने के बह करते हुए हो सकता है कि आप एक्जाम के ना पर थोड़ी सी छुटी एक्स्टा ले लीजे थोड़ी सा कहीं से टाइम मेनेज एक्स्टा करें लेजे तो अच्छा कासा आपको धाई महिने मेरे थापसे चार-चार हफते के थापसे दो हफते और लग गया आपको तो इंपोर्न टॉपिक से उसको कवर कर सकते हैं चैले एक एक और मेजर प्रॉलम्स स्टुट्स को फेस होती है कि पेपर वन जो है उनको बड़ा टिपिकल लगता है तो पेपर वन में आपके साब से क्या स्टड़ीजी किसी भी स्टुन को लेकर चलने चाहिए जब हम वह प्र और उनके कुशन्स लगाए थे और छोटे-छोटे नोट्स बनाए और जो करेंट उन पर आते हैं जैसे कुछ इन्वार्मेंटल पर पॉल्सी चल रही है या जैसे टीचिंग अप्टिटूड में है वह उप्जर वाले कुशन है मतलब जरूरी नहीं है उसमें बहुत पर ल इसमें बदकाता है रिसरच पढ़ना सर मतलब मेरे फ्रेंज्ट तो यह कहते थे पढ़ना नहीं है रिसरच बखवास ता मैंने एक महन रिसरच ऐसे पढ़ा था रूम बन करके जिसे मैं हूं और मेरी वुक है और मुझे बहुत मजाया था तो सब महने सिफ एक महनें उसके कभी research revise भी नहीं किया है तो भी ही अच्छा था अपने जनरेट कर लिए तो और यहां पर अच्छी बात यह भी होती है कुछ conceptual part कि वो एक बार आपने कर ले रहा है आपको जाला महनत नहीं लिएगी उसको करने में एक बार का अपने प्रेक्टिस कोशन भी कर ले तो सारी चीज़े रिकॉर्ड आपको अच्छी बात है पेपर भी अच्छा है और वो सीरी बात है कि जो पिछले साल की लर्निंग थी उनको भी आपने थ्यान देगा विकॉस बहुत सारा केम तो जो है एक्जाम हॉल के अंदर होता है एक्जाम हॉल में कितना एप्रोप्रीट बेहेवियर आपका है वो बहुत जाएं करता है कि आप एक्जाम करेक्ट कर पाएंगे नेक्स्ट ली हम बात करते हैं जैसे कि हम जब प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तो मल्टिपल रिसोर्से हैं हमारे पास ठीक है क्लासेज देखनी है नोट्स पढ़ने है टेस्सीरीज लगानी है अब उसमें होता गया है कि कई बार स्ट को लगता है कि मैंने यह जो पढ़ा है वो इनफ नहीं है या फिर यह भी पढ़ लूँ वो भी पढ़ लूँ चार चीज़े दिखती है तो उस सिच्वेशन में हमको क्या सही तरीका अपनाना चाहिए कि कौन सा कंटेंट सही है या फिर कहां पे किन topics में में क्लासेज देखें किन topics के हम कोशन प्रेक्स करें या फिर किन topics के लिए हम मौक के भरूस से छोड़ दें तो या फिर किस topics को स्रफ हम नोट से कवर कर ले तो वो कैसे manage कर रहा है, because तीन चाचीज है, और especially जैसे आप working है, तो आपका और साथ और कम time था, कि आप पूरा का पूरा time, साधी एक डिड़े रहंटे के classes भी नहीं देख सकते हैं, ठीक है, उसके बाद notes भी time taking है, तो कैसे manage कर सकते हैं, कि classes भी अपना work भी होते जाए, और सा समझ लो, कि ये पूरा paper मुझसे मांग क्या रहा है, क्या demand है इसकी, तो उसके बाद basic books पड़ो, और sir, आप, आपको अगर जो follow करेगा, तो मुझे नहीं लगता ज्यादा उसा सोचना है, तो अराम से आपकी classes देखे, basically, तो पता तो चली जाएगा marathon classes देखे, और उसके होता है, तो main क्या होता है, कि वहाँ पर question कैसे आ रहा है, उससे question कैसे generate हो रहा है, और PYQ आपको ज्यादा better hype करता है, कि अच्छा, ये आपने पढ़ा है, इस topic से question कैसे generate हो रहा है, वो आपके लिए चीज़ों को आसान करते हैं, तो आपके time बचा रहा है, जो है, maximum students तो time दे रहा है, तो आपके time दे रहा है, तो आपके time कर सकते हैं, और even while being a working professional भी कर सकते हैं, बट थोड़ा सा working professional होने के नाते, फिर आपको थोड़ा सा और smart खेलना पड़ेगा, आपको हर Saturday Saturday जब मिला, उसमें strategize कीजिए कि आने वारा जो पूरा हफता है, मैं कैसे आपने 4-4 गंटे अगर मेरे पास है, तो 4 गंटे हो कैसे maximum utilize, अगर आप clueless है, अपनी profession को लेगे कि ठीक है, चलो Monday को पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, कितना पढ़ना है, वो आपका already determined हुचिए और उसके लिए हमसे कर आपको, जब भी आपको weekend off मिल रहा है, तो थ एक proper targets है, चोटी-चोटी targets होगी, और उने बहुत चीवाद बुली, small targets और वो चोटी-चोटी achievement जब होगी न तो आपको confidence भी देंगे कि हमने इतना कर लिया, तो एक चीज़ यह होता है, कि जैसे कुछ लोग होता है, कि revise नहीं करते है, revise भी बहुत बड़ा important role play करता है, तो गर में आप कहीं भी board पर चिपका दीजे, जितना आपने लिखा है, shortly जैसे books हैं, और कोई thinker है, जैसे कुछ लोगो thinker का idea ही नहीं पता है, कि वो क्या idea दे रहा है, या किस thinker में क्या बोला होगा, कई पर हम गलत कर, अंबेड का और गांधी का, सेम लगता है कि यह court उन्हो यूट रहे हो, तो just, देख लो, daily अगर देखोगे भी न, तो paper में वो ऐसे दिखता हुआ द मज़र आजागा, कि भही नहीं, देखा देखा लग रहा है, तो बस वो कुछ तीजे, 20% यह भी cover कर देती है, यह है कि आपको भी कुछ effort लेने पड़ेगा, आप कुछ हैं कि बन this generated by introducing your labor into that, वो आपकी संपत्ती चर्प बनेगा, अभी तक वो मेरी संपत्ती है, मेरी जो class है, मेरी class है, मेरा content है, उसको अगर आपको अपना करना है, तो उस पर आपको अपना labor डालना पड़ेगा, उसमें से वो चीजे चुड़नी पड़ेगी, जो exam में आ सकती है, उसको अपने short notes में डालना पड़ेगा, और उसको पढ़ना पड़ेगा बार-बार, जैसे कि और ने बता है कि कहीं आप चिपका लिजेए, जो आप पुला रहा है कि एच्छा है, यह important thinkers से आ सकते है, उनके list बना लिजेए, उस पर question form कर लिजेए, कि यहां से ऐसा question आ सकते है, तो अपर आप service करना चाते है, preparation plan में, तो आप service कर सकते है, सबका अलग होता है, पढ़ने का तरीका, मैं जहां तक जानती हूं, बट इतना तो mind में रखना है कि क्यों कर रहे है, सर why clear होना चाहिए, अगर why clear नहीं है ना, तो आप ना एक दिन बोर हो जाओगे, फिर आप मती नह जाएगी कि आप दुबारा एक्साम दो, क्योंकि मैं तीन बार एक्साम दिया, तो गर में भी सब कर रहे है, क्यों दे रहे हैं, तो सर why clear होगा ना, तो किसी से पोचना बताना नहीं है, सर आप काफी हो, YouTube पे बहुत टीचर से जो motivate करते हैं, सर आप time time पे हमेसे हमको guide करते रहे हो, कि ऐसे नहीं ऐसे परो, यह रहा या तो यह करो, तो सर यह बहुत है, बहुत इनफ है, मैं तो क्या ही कहूंगी, ने अच्छी बात है, और बाकी why वाली बात बहुत जरूरी है, आप कोई चीच क्यों कर रहे हैं, उसका अगर आपके पास जबाब होगा रहे हैं, त देखेंगे, आपके family friends भी देखेंगे, तो किसी और को भी अगर आप अपनी success के लिए dedicate करना चाहते हैं, इसका credit देना चाहते हैं, तो आपके लिए मेरे family, खासकर मेरे बड़े विया, जिन्होंने मेरे education में मुझे बहुत सपोर्ट किया, वो कभी भी मुझे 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 यह नहीं कहते हैं कि अच्छा इतना कर लिया हो गया बहुत, वो अगर कहते हैं तो मैं higher education में जाना है, तो मैं जो भी करना है करो, कोई दिक्कत नहीं है, और family में हर कोई अपने level पे support करता है, तो मुझे लगता है कि अगर मैं एक कदम चल रही तो सायथ पीछे से कोई help कर तो वो family बहुत matter करती है, girls के लिए तो खास कर सकते हैं, तो ममी, पापा, भाई, सब खुस होते हैं, तो उनकी खुशी ना देखकर बड़ा चल रहते हैं, उनकी खुशी है और उनकी खुशी देखकर आपको भी एक साहस मिलता है, जैसे दोस्तों, ऐसे ही inspiring journey लगाता है, टे जो problem face कर रहे हैं, वो उनके भी face किया और उसका solution उनकी कैसे निकाला, वो अगर आप इस video से learn करेंगे, तो बस हमारे इस video का objective पूरा होगा, टेक है, जिससे आप लोग भी समझ सकें कि हाँ, इस examination की preparation कैसे करनी है, क्या सही तरीका है, क्या करना सही नहीं होगा, do's and don'ts को पत क्या कर रहा है, तो वो identify करने में आपको ये videos help करेंगे, ठीक है, thank you so much, keep watching textbook super coaching platform, thank you so much.